Hi guys, welcome back to Unique Technical Service. आज हम जो रेफ्रिजरेशन जो फील्ड में जो superheat बोल के एक जो सुना होगा आप लोग ने, ज़्यादा सा जो टेक्नीशियन इस बात में बहुत ज़्यादा जो कंफ्यूज रहते हैं, superheat क्या होते हैं, उसका क्या ज़रूरत है हमको, ये किधर एडजस्ट कर सकते हैं हम, उसके बारे में बहुत सारा लोग को डाउट है और इसके बारे में बहुत सारा वीडियो भी यूट्यूब में ऑलरेडी है। और जो किधर का टेम्परेचर नोट करना चाहिए वो सब जो चार्ट में एक्सप्लेन किया वो बहुत सारा जो वीडियो भी है। बट एक्चुअली में क्या होता है, जो रेफ्रिजरेशन जो फील्ड में मैं जैसे कि जो फ्रीज़र है और जो दूसरा जो चिलर हो सकते हैं, नहीं तो water cooled chiller, air cooled chiller, A C हो सकते हैं, सारा चीज़ सारा चीज़ में जो superheat बोल के एक चीज़ जो होता है, superheat जानना ये इंपॉर्टेंट चीज़ होता है जो रेफ्रिजरेशन फील्ड में जो काम करने वाला लोग, क्योंकि superheat से आपको जो पता चलता है आपको जो जो मशीन है वो अच्छा जो एफिशिएंसी से चल रहे या नहीं चल रहे बोल के, इसीलिए इसका जो जानना जो ज़रूरी है। जो evaporator होता है हमारा, ये evaporator में जो superheat का जो सुपर हीटेड vapour बन के हमारा जो कंप्रेसर को रिटर्न जाना चाहिए गैस, क्योंकि ये सुपर हीटेड जो vapour हमारा जो कंप्रेसर को भी सेफ है, इसमें लिक्विड जो नहीं रहता इसका वजह से जो कंप्रेसर डैमेज भी नहीं होता है। evaporator में भी सुपर हीटेड बन के जाना चाहिए। superheat से हमको क्या पता चल जाता है, अभी एग्जाम्पल में बताता हूँ। इधर जो हमारे जो कंडेंसर से जो लिक्विड गैस आया हुआ है, इधर से जो लिक्विड गैस आया हुआ है, लिक्विड गैस क्या हो रहा है, एक्सपेंशन वॉल्व को जा रहा है, एक्सपेंशन वॉल्व से आउट होके इधर से जो डिस्ट्रीब्यूट होके हमारा जो evaporator के अंदर जा रहा है, सारा जो evaporator ट्यूब के अंदर जा रहा है। बट evaporator में क्या होता है, वो जो जो लिक्विड है वो vapour बन जाता है, vapour बन जाता है, उसका जो स्टेट चेंज हो जाता है। स्टेट चेंज होने के बाद जो vapour बन जाता है उस vapour को भी और हीट मिल गया तो और हीट जो मिलते पकड़ता है वो सुपर हीटेड, वो superheat हो जाता है। मतलब नॉर्मली जो लिक्विड जो इधर जो हमारा जो evaporator में अपना जो स्टेट जो चेंज कर लेता है, स्टेट जैसे कि इधर लिक्विड ऊपर ऊपर जाते हैं, मतलब जो आधा जो कॉइल होने के टाइम क्या होता है, लिक्विड से vapour बनना शुरू हो जाता है। बट लास्ट शायद एक दो कॉइल में क्या हो जाएगा, वो लिक्विड से vapour बन गया फिर भी हीट पकड़ रहा है, क्योंकि हवा तो इधर से जो चलते रहते हैं, वो हीट से क्या होता है वो सुपर हीटेड बन जाता है। ये जो सुपर हीटेड है जो सक्शन लाइन का थ्रू, ये वाला जो जो बड़ा वाला लाइन देख सकते हैं आप, इसका थ्रू क्या होता है हमारा जो कंप्रेसर में रिटर्न चला जाता है। तो कंप्रेसर के लिए सेफ है क्योंकि ये सुपर हीटेड है। सुपर हीटेड नहीं है बोलते क्या मतलब, इधर से लिक्विड फ्लो आ रहा है, अभी समझिए इधर से जो लिक्विड आ रहा है हमारा जो जो कंडेंसर से, तो दो लिक्विड क्या होता है, इधर से जो प्रेशर जो रिड्यूस होके evaporator में जा रहा है। बट इधर evaporator में क्या होता है, उसको इतना हीट ही नहीं मिल जाता, हीट नहीं मिलता है, लिक्विड से vapour बन जाता है, कैसे भी एंड तक जो पहुंचता बोलते हैं लिक्विड से vapour बन जाता है, बट उसके एडिशनल हीट नहीं मिलेगा, मतलब सुपर हीटेड जो नहीं है उसका अंदर लिक्विड परसेंटेज भी हो सकते हैं थोड़ा थोड़ा, वो लिक्विड परसेंटेज हो तो क्या होता है, वो वापस जाके हमारा कंप्रेसर को डैमेज करेगा। सक्शन लाइन में इधर लिक्विड वापस आ गया तो हमारा जो कंप्रेसर को डैमेज करेगा। तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, superheat को मेंटेन करना चाहिए। मेंटेन कैसे करेगा, अभी जैसे कि ये T X V वाल है, T X V मतलब थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल्व, इसका बारे में वीडियो ऑलरेडी है, इसका ऑपरेशन कैसे बोल के चाहे तो आप देख सकते हो उसको। ये क्या करेगा, हमारा evaporator को कितना लिक्विड चाहिए उतना ही भेजेगा, उससे ज्यादा नहीं भेजेगा। क्यों नहीं भेजेगा, अभी देख सकते हैं इधर एक ट्यूब देख सकते हैं आप, ये इधर हमारा जो सक्शन लाइन जो होता है इधर अटैच किया हुआ है, इधर देख सकते हैं इधर अटैच किया हुआ है। ये क्या करेगा, सक्शन लाइन का टेम्परेचर सेंस करेगा, सेंस करके इसको बताएगा ये अभी सक्शन लाइन में कितना टेम्परेचर है बोल के। और एक क्या है, और एक लाइन देख सकते हैं इधर एक जो प्रेशर लाइन के लिए और एक जो जो लाइन दिया, ये किधर है, इधर ही लाइन में अटैच है, सक्शन लाइन में अटैच किया हुआ है। सक्शन लाइन का जो प्रेशर भी ले रहे T X V वाल, सक्शन लाइन का टेम्परेचर भी ले रहे T X V वाल। ये क्या करेगा, ये दोनों को इधर से जो प्रेशर देते हैं, जो सक्शन लाइन का प्रेशर इधर देते हैं, जो टेम्परेचर से क्या होता है इसका अंदर जो गैस है वो इसको प्रेशर दे, ये दोनों का जो प्रेशर से जो स्प्रिंग प्रेशर और उसके बाद में हमारा जो सक्शन लाइन का जो प्रेशर, उस हिसाब से ऑपरेटिंग होता है। ऑपरेटिंग मतलब कैसे, फॉर एग्जाम्पल एग्जाम्पल मतलब अभी जैसे कि रूम टेम्परेचर बहुत लो हो गया, मतलब रूम में लोड नहीं है, लोड नहीं है तो क्या होता है हमारा जो सक्शन लाइन में, जैसे कि मैं एग्जांपल में इधर से जो हमारा जो लिक्विड अंदर गया हुआ है उसको अंदर लिक्विड से vapour बनने के लिए हीट नहीं है, हीट नहीं है, हीट नहीं है मतलब रूम में लोड नहीं है, मतलब रूम ऑलरेडी ठंडा हो चुका है। तो क्या होएगा, इसको हीट नहीं मिलेगा तो ये सुपर हीटेड तो नहीं बनेगा क्योंकि हीट ही नहीं है। तो क्या होगा, वो रिटर्न आएगा, रिटर्न किधर आएगा, सक्शन लाइन से रिटर्न आएगा, रिटर्न आके यो हमारा जो कंप्रेसर को रिटर्न जाएगा। तो क्या उस टाइम में क्या होता है, इधर जैसा कि इस जो सक्शन लाइन evaporator के बाद में लगा हुआ है, इधर जो सेंसर लगा हुआ है जो एक्सपेंशन वाल का, उसके बाद इधर से जो प्रेशर भी ले रहे, ये दोनों प्रेशर और टेम्परेचर क्या करेगा, ये इसको जो कमेंट देगा रूम में लोड नहीं है क्योंकि इधर लो टेम्परेचर होगा, इधर से जो लिक्विड वापस आएगा तो लिक्विड तो कोल्ड ही है, लिक्विड कोल्ड है, इधर क्या करेगा ये टेम्परेचर सेंस करेगा रूम में लोड नहीं है तो इसका जो कमेंट करेगा तुम ज़्यादा लिक्विड फ्लो मत करो क्योंकि रूम में लोड नहीं है। क्या करेगा T X V, क्या करेगा, इधर से फ्लो को कम कर देगा, तो रूम में ज़्यादा लिक्विड फ्लो नहीं होएगा। तो थोड़ा टाइम के बाद में लोड बढ़ सकता है, रूम में लोड वापस आ सकते हैं। तो क्या होएगा, इधर से जो आ रहा है, इधर से जो लिक्विड जो पहले आ रहा था, क्योंकि लोड जब नहीं था, जब लोड आएगा रूम में इधर लिक्विड नहीं आएगा क्योंकि फुल्ली स्टेट चेंज भी हो जाएगा, सुपर हीटेड भी हो जाएगा। तो क्या होगा, इधर फिर से इधर सेंसिंग आएगा, तो इसको जो टेम्परेचर इधर हाई है, रूम में लोड बढ़ गया, रूम में अभी लोड ज़्यादा हो गया, तो क्या करेगा, ये फिर से कमेंट देगा T X V को, रूम में लोड बढ़ा है अभी, लिक्विड फ्लो ज़्यादा करो बोल के इसको कमेंट आएगा। तो ये क्या करेगा, लिक्विड फ्लो ज़्यादा करेगा। ये सब मैकेनिकली, कोई इलेक्ट्रिकल कुछ भी नहीं, इधर इधर टेम्परेचर, इधर जो प्रेशर, दोनों को ये सेंस करेगा T X V. T X V क्या करेगा, लिक्विड कितना फ्लो करना चाहिए बोल के ये डिसाइड जो करेगा। ये डिसाइड करने से क्या होएगा, हमको इधर प्रॉपर सुपर हीटेड मिलेगा। आप लोग को अभी सुपर हीटेड vapour बोलेगा तो क्या है जो मालूम पड़ गया, मैं समझता हूं यही है कि इधर से जो लिक्विड फ्लो होता है, लिक्विड कितना फ्लो होता है उतना लिक्विड evaporator में स्टेट चेंज होना चाहिए। स्टेट चेंज होके फिर एक्स्ट्रा जो हीट पकड़ता है, एक्स्ट्रा जो हीट पकड़ता है वही जो हीट है सुपर हीटेड। जो superheat जो मेंटेन करने के लिए T X V वाल यूज करते हैं। और दूसरा एक्सपेंशन वाले है जैसे कि आपको कैपिलरी ट्यूब वो सब होते हैं, उसमें सुपर हीटेड मेंटेन नहीं करते क्योंकि उसमें फ्लो कंट्रोल नहीं है। ये डायरेक्ट कितना भी ये जो पीछे से जो लिक्विड आएगा उतना ही लिक्विड फ्लो करेगा। बस T X V ऐसा नहीं, ये कितना हमको ज़रूरत है evaporator उस हिसाब से ही आपको लिक्विड फ्लो करेगा। तो ये क्या करते हैं, कांस्टेंट superheat मेंटेन करते हैं। आपको कितना इधर जो superheat चाहिए वो इतना ही जो मेंटेन करेगा। बाई चांस ये जो खराब होते क्या हो जाते, आपको सुपर हीटेड इधर प्रॉपरली मेंटेन नहीं कर सकते, तो कंप्रेसर आपका डैमेज हो सकते। प्रॉपरली मेंटेन मतलब superheat जो है ये ज्यादा भी नहीं होना चाहिए। superheat ज्यादा मतलब क्या है, इधर से लिक्विड फ्लो कम में बोल के इधर ब्लॉक हो सकते हैं, इधर से फ्लो लिक्विड प्रॉपरली नहीं आ रहा है, इधर superheat चेक करेगा तो बहुत ज्यादा सुपर हीट है, बहुत ज्यादा superheat मतलब evaporator को लिक्विड जो कम जा रहा है, तो क्या हो रहा है, कम जा रहा है तो जितना गया हुआ है वो तो जल्दी हीट पकड़ेगा। हीट पकड़ने के बाद जो भी लिक्विड है वो पे vapour जो बन जाता है, बनने के बाद फिर एडिशनल हीट जो ले रहे हैं, तो हीट लेके लेके क्या है वो इधर जो पहुंचते पहुंचते बहुत ज्यादा हीट पकड़ लेगा, तो ज्यादा सुपर हीटेड हो जाए। ज्यादा सुपर हीटेड भी नहीं होना चाहिए। ज्यादा सुपर हीटेड हो गया तो evaporator एफिशिएंसी नहीं है, आपको जो कूलिंग ही नहीं मिलेगा जितना चाहिए बोल के। लो सुपर हीटेड का मतलब क्या है, इधर से जो लिक्विड फ्लो हो जाता है अंदर, लिक्विड फ्लो होने के बाद लिक्विड इधर से ही लिक्विड वापस आ रहे हैं, मतलब फुल्ली vapour नहीं हो रहे, तो इधर लोड नहीं है इसका मतलब लोड नहीं, आपको लोड नहीं पकड़ रहे, नहीं तो लिक्विड फ्लो ही आपका ज़्यादा हो रहा है, लिक्विड फ्लो इधर से ज़्यादा हो रहा है क्योंकि T X V properly जो कंट्रोल नहीं कर रहे, नहीं तो आपका evaporator फैन डैमेज हो सकते हैं, evaporator डर्टी हो सकते हैं, बहुत सारा रीजन है। उस हिसाब से क्या होएगा, इधर vapour नहीं बनेगा, इधर जैसे कि लिक्विड वापस आ सकते हैं, वो लिक्विड क्या अगर आपका कंप्रेसर गए तो कंप्रेसर डैमेज हो जाएगा। तो इसका मतलब यह है कि सुपर हीटेड कम भी नहीं होना चाहिए, सुपर हीटेड ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए। तो अगला वीडियो में हम यही जान लेंगे सुपर हीटेड एडजस्ट कैसे करेंगे, हम एडजस्ट करना पड़ेगा तो एडजस्ट कैसे करें, और किधर का टेम्परेचर किधर का प्रेशर को प्रेशर टेम्परेचर चार्ट में चेक करके कैसे हम T X V को भी एडजस्ट कर सकते हैं बोल के। मैं उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको यूजफुल होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट कीजिए, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.